हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे। तो कुछ दिन पहले ही एक नोटिफिकेशन आया था झारखंड में, तो यहाँ पर वो नोटिफिकेशन जिसका आया था उससे देख सकते हैं। तो Jharkhand BEd, MEd, BPEd, MPEd entrance competitive examination 2024 का ये नोटिफिकेशन आया था। जितने भी लोग बीएड करना चाहते हैं, M.Ed करना चाहते हैं, आप लोग ज़रूर इसको लास्ट तक देखिएगा, बहुत सारी आपको जानकारियाँ यहाँ पर मिलने वाली है, ठीक है। तो हम लोग तैयारी करने वाले हैं यहाँ पर एंट्रेंस एग्ज़ाम की। कोई सरकारी नौकरी है नहीं, ज़्यादा हमें स्ट्रेस लेना नहीं है, ये सोचना है कि एंट्रेंस एग्ज़ाम हमारा अच्छे से निकल जाए। तो कोई भी एग्ज़ाम को, कोई भी एग्ज़ाम में अच्छा नंबर लाने के लिए ना हमें सिलेबस को जानना बहुत ज़रूरी है। अगर हम सिलेबस को ही नहीं जानेंगे तो हम उसके अकॉर्डिंग पढ़ ही नहीं पाएंगे, कुछ समझ में ही नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग Complete Syllabus को जानेंगे और कौन सा बुक ले ये भी मैं आपको बता दूंगी और कहाँ से पढ़ना है ये भी मैं आपको बताऊंगी यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो ये एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं। Hindi आपका रहेगा, English रहेगा, Reasoning Ability रहेगा और teaching aptitude, यानी कि यहाँ पर चार सब्जेक्ट्स होने वाले हैं। इसमें आपको एक ही चीज़ नया लग रहा होगा जो कि teaching aptitude यानी कि शिक्षण अभियोग्यता, और ये थोड़ा सा आपको स्टार्टिंग में डराएगा भी, लेकिन डरना बिल्कुल नहीं है, हम लोग बेसिक से पढ़ेंगे, ठीक है। Hindi के कितने मार्क्स भी देख लेते हैं कि यहाँ पर 15 Questions होंगे, ईच क्वेश्चन 1 मार्क, यानी कि 15 क्वेश्चन 15 मार्क्स के। English में भी सेम ही रहेगा पैटर्न, इसमें भी 15 क्वेश्चन रहेंगे, 15 मार्क्स के रहेंगे। क्या-क्या पढ़ना वो भी मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर Reasoning Ability, तो Reasoning Ability में कम से कम यहाँ पर आप सभी को मतलब आता ही होगा, है ना, इसमें कोई डाउट नहीं है कि इसमें कोई नया चीज़ आ जाएगा। इसमें 30 Questions होंगे 30 मार्क्स के, और teaching aptitude जो है इसमें 40 Questions होंगे 40 मार्क्स के, यानी कि ये दोनों सब्जेक्ट हमारे लिए स्कोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं कि इसमें से क्या-क्या पढ़ना है, English Hindi में क्या-क्या हमें पढ़ना है। तो English के लिए ग्रामेटिकल एरर जो होता है उसे थोड़ा सा आपको पढ़ना पड़ेगा, और सिनोनिम एंटोनिम पर आप लोग ध्यान देंगे, सीनो और एंटो पर आप ध्यान देंगे क्योंकि इसी से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछता है। ईडीएम ज़रूर से पढ़ेंगे और मैं प्रैक्टिस आपको कराऊंगी यहाँ पर, और आपके पास बुक है तो कोई भी बुक होगा तो आप लोग वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। Hindi में भी सेम चीज़ है, थोड़ा सा ग्रामर, ग्रामर आपको पढ़ना पड़ेगा बेसिक से, तो वो मैं आपको यहाँ पर प्रैक्टिस कराऊंगी ज़रूर। और रीजनिंग के भी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, और इसमें बोर्ड मास के पिछले बार 3 Questions आए थे, तो थोड़ा सा आप कैलकुलेशन अपना अच्छा बनाना ताकि कोई भी यहाँ पर गलती ना हो, क्योंकि मेरा यहाँ पर रीजनिंग में पिछले साल मैं दी थी, बोर्ड मास से आया था, और वो मैं, मुझसे मतलब स्टार्टिंग में बन नहीं रहा था, तो थोड़ा सा दिमाग ख़राब होता है। और कैसे यहाँ पर आप अटेम्प्ट करेंगे पेपर को, कैसे आप सॉल्व करेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और अब जो भी B.Ed करने वाले हैं उनको शेयर कर देना। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पर teaching aptitude में कौन-कौन से टॉपिक हैं, कैसा हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे, किस तरह से आपको पढ़ना है। ओके, तो teaching aptitude जिसको Hindi में कहते हैं शिक्षण अभियोग्यता, और इसमें बहुत सारे ऐसे वर्ड्स मिलेंगे जो आपको थोड़ा सा समझ में नहीं आएगा। तो मैं आपको यहाँ पर यही रिकमेंड करूँगी कि आप हमेशा ना बाईलिंगुअल में पढ़ेंगे, teaching aptitude को बाईलिंगुअल में ही पढ़ेंगे। इसमें टोटल टॉपिक क्या होंगे, आठ, कितने टॉपिक होंगे, तो यहाँ टोटल आठ टॉपिक होंगे, 40 Questions होगा। और हम लोग इस चैनल पर किस तरह से इसको कवर करने वाले हैं, पहले हम लोग थ्योरी को पढ़ेंगे तभी ना एमसीक्यू करेंगे। एमसीक्यू डायरेक्ट हम एमसीक्यू पर कूदेंगे तो हमें कुछ भी नहीं समझ में आएगा। तो पहले टॉपिक पढ़ेंगे, उसके बाद उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यू Questions होंगे उसको कवर करेंगे। जब आठ टॉपिक इस तरह से हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो हम लोग मिक्स्ड Questions की प्रैक्टिस करेंगे। ओके, और एक बात यहाँ पर Hindi English के ना हम लोग टॉपिक वाइज नहीं करेंगे, Questions की ही इतनी प्रैक्टिस कर लेंगे कि वहीं पर मैं सारा कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगी। Hindi में ज़्यादा नहीं पढ़ना है आपको, कौन-कौन सा पढ़ना है वो जब क्लास लूँगी तो मैं बता ही दूंगी। ग्रामर तो सारा रह गया ही, क्रिया, विशेषण, सर्वनाम, कारक, ये सब तो रह गई, बेसिक बेसिक चीज़ें पढ़ना ही है। तो इसके डायरेक्ट हम लोग एमसीक्यू पर जाएंगे, English में भी एमसीक्यू को ही डायरेक्ट करेंगे। ईडीएम पर फोकस करना है और सिनोनिम एंटोनिम पर फोकस करना है और थोड़ा बहुत प्रिपोजिशन हम लोग को पढ़ना है। ओके, रीजनिंग का भी हो ही जाएगा। तो teaching aptitude में ना कौन-कौन से टॉपिक हैं इसको जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला हमारा टॉपिक आएगा शिक्षा के प्रति दृष्टिकोण। शिक्षा से आप क्या समझते हैं, आपकी क्या पर्सपेक्टिव है, उसे जानना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखो आप एक टीचर बनने वाले हैं, टीचर बनने के लिए आप ये कोर्स को करेंगे तो आपको उस लेवल का सोचना पड़ेगा, ठीक है। अ, जैसे कि कहीं आप कोई क्लास में पढ़ा रहे हैं तो आपको अपने सुविधा अनुसार नहीं पढ़ाना है वहाँ, आपको क्लास में जब आप जाएंगे तो बच्चों, बच्चों को ध्यान में रख करके पढ़ाना है, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन आपको देना है, ठीक है। बच्चे जिस भाषा में समझेंगे उसे आपको बताना है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग आगे कवर करेंगे, बस ये ऐसे ही जानने के लिए मैं बता रही हूँ। और जब भी क्वेश्चन आप सॉल्व करो तो आपको एक, अ, खुद में एक टीचर मानना है और उस तरह से, अ, क्वेश्चन को रीड करना है और आंसर करना है। ऐसे में गलत नहीं होगा, इसलिए मैं बता रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है क्या, यहाँ पर बच्चों के प्रति दृष्टिकोण। बच्चों के प्रति आप क्या सोचते हैं इसे ब-, जानना बहुत ज़रूरी है। एक तरह से अगर हम लोग कहें तो साइको-, साइकोलॉजी जो होता है उस चीज़ को जानना बहुत ज़रूरी है, तभी हम जान पाएंगे कि बच्चे को कैसा लग रहा है, वो क्या करना चाहता है, क्या करना नहीं चाहता है, इन सारी चीज़ों को हम जानेंगे। शिक्षण पेशा के प्रति दृष्टिकोण हमें बताना है, मतलब पढ़ना है। नेतृत्व एवं समूह प्रबंधन, एक आप टीचर हैं तो आप एक नेता भी हैं, तो नेतृत्व के बारे में, लीडरशिप के बारे में पढ़ेंगे और समूह, ग्रुप मैनेजमेंट कैसे करते हैं, इन सारी चीज़ों को पढ़ेंगे। शिक्षण अभिरुचि, टीचिंग में आपको इंटरेस्ट है कि नहीं, टीचिंग इंटरेस्ट के बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। शिक्षण अभिरुचि, नेतृत्व एवं समूह प्रबंधन यहाँ पर रिपीट हो गया है। एक दो तीन चार पाँच और इधर तीन है, ठीक है। तो समायोजन, एडजस्टमेंट, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि ये होता क्या है। और यहाँ नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अंतःव्यक्तिक और अंतर्व्यक्तिक भेद, डिफरेंस बिटवीन इंटरपर्सनल और इंट्रापर्सनल, यहाँ से एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन आता ही आता है। नेक्स्ट है स्कूली शिक्षा से संबंधित समकालीन मुद्दे जो भी हैं इसको पढ़ेंगे। और एक यहाँ पर छूटा हुआ है, वैसे बुक में नहीं दिया हुआ था, लेकिन कम्युनिकेशन वाला टॉपिक जो है ना इसको बहुत अच्छे से पढ़ना है, यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। तो I hope clear हो गया होगा, और अगर नहीं क्लियर हुआ है ना तो आप लोग ज़रूर शेयर करेंगे, आपको किस चीज़ में डाउट है यहाँ पर क्लियर कर दूँगी। क्योंकि मैं पिछले बार B.Ed entrance exam दी थी तो मुझे लगता है कि बच्चों को क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, और मैं नहीं चाहती हूँ कि जो मैं प्रॉब्लम फेस की वो आप भी फेस करो। तो शेयर करना ज़रूर से, ठीक है, ताकि बाद में कुछ अधूरा ना रह जाए। और बुक की अगर हम लोग बात करें तो Hindi, Hindi के लिए तो लेना नहीं पड़ेगा, आपके पास नाइन टेन के बच्चे होंगे या फिर उससे भी छोटे बच्चे होंगे तो उनके पास बुक होगा ही, उससे भी आप Hindi English का पढ़ सकते हैं। और मैं बताऊंगी यहाँ पर। और देखो B.Ed M.Ed ये सब जो कोर्स है ना, आप ग्रेजुएशन या फिर यूजी या फिर आप पीजी के बाद ही करेंगे। तो यहाँ पर एक है Reasoning Ability, इससे रिलेटेड बहुत सारे Questions आप लोग को आता ही होगा, कहीं ना कोई ना कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो आप आपका यहाँ पर रीजनिंग वाला जो पोर्शन है ये कंप्लीट हुआ ही होगा, फिर भी हम लोग प्रैक्टिस यहाँ पर करेंगे ही, ठीक है। बुक के लिए तो मैं नहीं बोलूँगी, फिर भी अगर आप लेना चाहते हैं तो कोई अच्छे पब्लिकेशन का ले लीजिएगा, मार्केट में अभी क्या होगा, कोई मार्गदर्शन हो गया या फिर अरिहंत हो गया, और भी पब्लिकेशन के बुक्स आते हैं तो उसको आप ज़रूर से पढ़ेंगे। मेनली यहाँ पर क्या है ना कि teaching aptitude में यहाँ पर जो B.Ed का फर्स्ट सेमेस्टर है इससे बहुत सारे टॉपिक को लिए गए हैं। और यहाँ पर और एक चीज़ भी नहीं दिया हुआ है, जैसे कि ग्रोथ क्या है, डेवलपमेंट क्या है, ये सारी चीज़ों की भी जानकारी आपको होनी चाहिए। तो मैं कोशिश करूँगी कि कंप्लीट यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाए और आपको किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो, मैं यही कोशिश करूँगी। और जब आप फॉर्म फिलिंग करेंगे ना तो थोड़ा ध्यान से फॉर्म फिलिंग करेंगे, कास्ट वगैरह में मेरा यहाँ पर मिस्टेक हो गया था। और आप लोग फोकस करना कि 80 प्लस टारगेट आपका रखना और यहाँ पर अगर 65 प्लस भी आ जाता है तो गवर्नमेंट कॉलेजेस मिलने के बहुत अधिक चांसेस होते हैं। तो आप लोग गवर्नमेंट कॉलेजेस में ही करने की कोशिश करना, क्योंकि वहाँ पर फ़ी जो है ना ट्वेंटी के टू ट्वेंटी फाइव के तक ही होता है, पूरा दो साल का ये है। तो मुझे पता नहीं था पहले, लेकिन आपको कम से कम पता चले और आप इस लेवल की तैयारी करें ताकि गवर्नमेंट कॉलेजेस मिल जाए। तीन गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, अगर हम वैसे देखें तो चार है। एक है देवघर में है और हज़ारीबाग में है, रांची में दो है। तो रांची में जो है ना ये एक बॉयज़ के लिए है और एक गर्ल्स के लिए है और हर कॉलेजेस में सौ सौ सीट हैं। तो ध्यान से आप लोग तैयारी कीजिए और यहाँ पर यही तीन कॉलेजेस में एडमिशन लेने की भी आप ट्राई करेंगे, ठीक है। I hope clear हो गया होगा और नहीं क्लियर हुआ है तो प्लीज़ शेयर करना ताकि बाद में आपको सोचना ना पड़े, पछताना ना पड़े। तो जो भी प्रॉब्लम है शेयर करना मेरे साथ, मैं ज़रूर उसको आप सभी को बताऊंगी, ओके। और स्टार्ट करेंगे, अभी मैं पीडीएफ बना रही हूँ। पहला हमारा टॉपिक है कि शिक्षा के प्रति जो दृष्टिकोण है उससे रिलेटेड क्या-क्या पढ़नी चाहिए, उसके बाद हम लोग एमसीक्यू को करेंगे, ओके। चलो फिर मिलते हैं अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और जिसको भी नीडेड है, जैसे आपके कोई दोस्त होंगे तो उनको ज़रूर शेयर कर देना।